सौरमंडल में एक लघुग्रह है, जो सूर्य के चक्कर लगाता है। वैज्ञानिकों को इस ग्रह को खोजे हुए कई साल हो चुके हैं। इसका आकार प्रकार आलू की तरह है। खास बात यह है कि यह सोने की धातु की प्रचुर मात्रा से भरा हुआ है। इसका नाम सोलह साइके है। इसे लघु ग्रह भी कहा जा सकता है। वैज्ञानिकों ने पिछले कुछ वर्षों में कई क्षुद्र ग्रह खोजे हैं। ये उसी कतार में सोलहवां लघु ग्रह है। इस पर सोने की बहुतायत ने वैज्ञानिकों को भी चकरा दिया। इस लघुग्रह को 17 मार्च अठारह को इतालवी खगोलशास्त्री एनिबेल डी गैस्पारिस ने खोजा था, लेकिन इस पर इतना सोना भरा हुआ है, इसका पता बाद के बरसों में पता लगा, जब इस ग्रह आधुनिक अंतरिक्ष उपकरणों और मिशन के जरिए अध्ययन किया गया। पिछले दिनों ये खबर आई थी इस क्षुद्र ग्रह पर कोई यान भेजा जाएगा, लेकिन ये अब तक हो नहीं सका है। सोलह साइके नाम का ये लघुग्रह मंगल और बृहस्पति के बीच सूर्य की परिक्रमा करता है। इसका कोर निकल और लोहे से बना है। इसके अलावा इसमें बड़ी मात्रा में प्लेटिनम, सोना और अन्य धातुएं हैं। इस पर कितना सोना है? क्षुद्रग्रह सोलह साइकी में मौजूद खनिजों की कीमत खरबों से भी कहीं अधिक बताई गई है। माना जाता है कि अगर इसका पूरा सोना धरती पर आ जाए तो वह हर शख्स तिरानवे डॉलर बिलियन यानी सात सौ तिरसठ अरब रुपए का धनवान बना देगा। हालांकि इसका एक तर्क ये भी है कि अगर इस लघुग्रह का पूरा सोना धरती पर आ जाए तो सोने की कीमत बहुत गिर जाएगी और ये कीमती नहीं रह जाएगा। लेकिन ये सच्चाई है कि अब तक जितने ग्रहों या लघुग्रहों का पता चला है, उसमें सोलह साइके ऐसा लघुग्रह है जो सोने के अयस्क से लबालब है। ये वहाँ मध्यम आकार की बड़ी चट्टान के तौर पर घूम रहा है। डिस्कवरी के अनुसार सोलह साइके में इतना सोना और अन्य कीमती धातुएं हैं कि धरती के हर शख्स को 100 अरब डॉलर मिल सकते हैं। NASA ने अक्टूबर 2013 में क्षुद्रग्रह पर एक मिशन भेजने की योजना बनाई थी, लेकिन ये अभियान टल गया। हालांकि इस मिशन का उद्देश्य लघुग्रह के खजाने को इकट्ठा करने की बजाय इसका अध्ययन करना था। उसकी वजह यह भी है कि अधिकांश क्षुद्रग्रह चट्टान, बर्फ या दोनों के संयोजन से बने होते हैं, लेकिन ये क्षुद्रग्रह धातु का एक विशाल टुकड़ा है जो बताता है कि यह एक प्रोटोप्लेनेट का खुला कोर हो सकता है। क्षुद्रग्रह पर कोई यान या मिशन भेजने पर खगोलविदों को ये देखने का मौका मिलेगा कि यहाँ पर वास्तव में क्या क्या है। ये संभव है कि इसी साल अक्टूबर में NASA का एक मिशन सोलह साइके के लिए रवाना किया जाए, जो 2030 तक इस क्षुद्रग्रह पर पहुंचेगा। वैसे तो कहा यह भी जाता है कि बुध ग्रह में हीरे भरे हुए हैं, जो पृथ्वी की तुलना में सत्रह गुना अधिक हीरे हो सकते हैं। वैज्ञानिकों का ये भी आंकलन है कि मंगल और बृहस्पति जैसे ग्रहों पर जो स्थितियां हैं, उसमें वहां भी सोने की बड़ी मात्रा हो सकती है। वैसे वैज्ञानिक शोध ये भी बताती हैं कि अध्ययन यूरेनस और नेपच्यून जैसे ग्रहों पर हीरे की बारिश होती है। दशकों पहले किए गए अपोलो मिशनों के जरिए भी चंद्रमा पर सोना और चांदी होने का अनुमान लगाया गया था।